नमस्कार कोई भी कारी अगर हाथ में लो ना तो उस कारी को हाथ में लो तो उससे पहले ये चीज़ ध्यान रखना वह से लोगों क्या होता है काम करने का तरीक ही पता नहीं है कैसे काम किया जाता है आप उपिस में वर्क करते हो, आप अपने गर पे वर्क करते हो, आप समाज में कोई वर्क करते हो, या आप बिजनिस में अपना कोई वर्क करते हो, सबसे पहले एक बात यहाद रखना कहीं पर भी वर्क करें समाज में करें घर पर करें बिजनिस में करें या नौकरी में करें काम करने का तरीका जान लेना की काम कैसे किया जाता है कि कि आप ऐसे बस वहां यार समाज का काम करना है बस कर रहे हैं यार बस कर रहे हैं हाँ यार ओपिस का काम कर रहे हैं बस कर रहे हैं हाँ यार बिजनिस का काम कर रहे हैं हाँ घर का काम कर रहे हैं तो कर रहे हैं या फिर क जान रगना, उसमें 100% डूब कर कारी करना, किसी भी काम में अगर अपने आप को उस वर्क में 100% डूबा कर आप काम करोगे न, तो उसका रिजल्ट ऐसा निखर के आएगा, कि पूरी दुनिया देखेगी उस रिजल्ट को, कोई भी कारी करो न ता, बे मन्से कभी कारी मत करना वर्क करो तो उसमें 100% डूब जाना, और देखना कि इस वर्क को ऐसा करना कि पूरी दुनिया देखे, कोई सब भी वर्क करो न, कोई सब भी कारी करो न, तो इसे डूब करना कि उसमें आप की जलक नजर आए, लोग दिख नहीं के दे और यार यह व Ee work यह काम यह काम तो बस वो इंसान ही कर सकता है उसके अलवा यह कोई कारियन नहीं कर सकता उसकाम में आपके अमिट छाड चोड़नी होगी आपको उसकाम में अपने आपको माहिर बंदाना होगा आपको अगर उस वर्क में, किसी भी वर्क में अपने आपको माहिर बना दिया ना तो आपको आगे बढ़ने से कोई नहीं रोक सकता है अब आपको किसी कारी में हम अपनी चाप कैसे छोड़े किसी कारी को बहतर कैसे करें अगर आपको किसी कारी को बहतर करना है अगर आपको उसमें अपनी अमिड छाप छोड़नी है ना तो उस वर को बार-बार करो बार-बार करने से क्या होगा आपको practice होगी और practice करने वाला इंसान कभी हारता नहीं है किसी काम में perfection कब आता है एक बार कोई कारीय करने से उसमें perfection आ जयता है नहीं आता है perfection तब आता है जब उस कारी को बार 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 repeat किया जाता है एक बार आपको कारी करोगे आपको मुश्किल लगेगा दो बार मुश्किल लगेगा तीन बार लगेगा चोती बार तो वो कारी आपको औरहे यार यह कर यह तो मिने पेले किया होगा इखुँची तो क्यार सिर्फ उसने ही किया होगा। कैसे कहते हैं आपके perfection के कारण जब भी work करो तो ऐसा डूप कर करना की दूसरा कोई ने कर पाए आप से बहतर कोई ने कर पाए तभी आपका नाम होगा तभी आपकी पेचान होगी तभी लोग आपको मानेंगे कोई सहब आपको जो आप जिस कारी में आप perfect होगे ना तो लोग आपको बुलाएंगे अरे यार इस कारी के लिए टो उनको बुलाओ क्यों बुलाएंगे आपकी ability के कारव आपकी योगीता के कारव इसलिए कोई भी कारी करना जियो N में तो ऐसे ही मत करना बे mind से900 करना जो भी work करो तो डूप कर करना जिस कारी को आप में 100% डूप कर किया उस कारी ऐसा निखर के आएगा कि पूरी दुनिया देखेगी बेमन से कोई भी कारी मत करना